नमस्कार दोस्तों, आज एक क्वेश्चन और लेके आए हुए हैं। थोड़ा MILL HOUSE के बारे में उसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर हैं। तो कुछ कमेंट बॉक्स में आया हुआ था, कुछ क्वेश्चन थे, उसी के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करना है। कुछ क्वेश्चन बताते हैं और जो भी और कमेंट बॉक्स में है उसका भी डिस्कशन करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से ही। एक तो ये आया हुआ था कि अपेक्स एंगल के बारे में बहुत आ रहा है, क्या होता है, कैसे होता है, क्या है ये। तो देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि अपेक्स एंगल जैसे टॉप, फीड और डिस्चार्ज, ये तीन रोलर हो गए, ठीक। टॉप का सेंटर, फीड का सेंटर और डिस्चार्ज का सेंटर से करके एक ये बना दिया गया, ठीक, ट्रायंगल बन गया। ट्रायंगल बनता है तो जो ये टॉप का आया हुआ है, जो ये हमने दिया हुआ है अल्फ़ा, ये होता है अपेक्स एंगल। वैसे तो हर जगह 72 से लेके 74 तक ही रखते हैं, वैसे 72 स्टैंडर्ड है। क्यों है उसके बारे में भी बताते हैं आपको कि इतना ही क्यों लिया जाता है। सबसे पहले इसको समझ लें कि अल्फ़ा 72 डिग्री मान लिया हो गया, तो एक पॉइंट यहाँ फीड रोलर पर आया, पॉइंट ले लिया गया, इसको नाम दे दिया बीटा, और एक ये पॉइंट आ गया है, इसको हमने दे दिया गामा। ये टो साइड है, ये हिल साइड है। टो का मतलब है फीड साइड, हिल का मतलब है डिस्चार्ज साइड, जो अपना हिल क्लियरेंस वगैरह जो ये आती है, वो तो अलग की बात है। तो बीटा कितना होना चाहिए, जितना हमारा ये अल्फ़ा है, अल्फ़ा बाई सिक्स, 72 डिग्री यहाँ, अल्फ़ा बाई सिक्स, ये बीटा हो गया 12 डिग्री के लगभग में। और गामा जो होता है इसका फिक्स होता है 25 से 28। आपने देख लिया ये 25 से 28 पर ये हुआ। तो इससे होता क्या है कि ये पॉइंट आपको एक फीड साइड में मिल गया, एक डिस्चार्ज साइड में मिल गया। इसी से ही ट्रस प्लेट की प्रोफाइल का डिजाइन होता है, जो हम 6% स्लोप में करते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन और था कि जैसे हम जब सेटिंग करते हैं तो उस समय हम कैसे फाइंड करें कि कितना स्लोप है इसका, तो उसके लिए आपको प्रोसीजर बताते हैं। सेटिंग बार उस समय रखा होता है जब आप सेटिंग करते हो, सेंटर लाइन ये अपना हुआ ट्रस प्लेट का, यहाँ एक पॉइंट आप रख लीजिए। इस पॉइंट से चाहे 100 एम एम एक फीड साइड पॉइंट ले लीजिए, इसको पॉइंट नंबर वन दे दीजिए और इसी से ही 100 हिल साइड में ले लीजिए, पॉइंट दो नंबर दे दीजिए। सेटिंग पॉइंट से जो सेटिंग बार रखा हुआ है वहाँ से आप एक नंबर का डिस्टेंस ले लें और दो नंबर का डिस्टेंस ले लें, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें और डिवाइड कर दें कितने से, यहाँ से आपने सौ लिया था, यहाँ से आपने सौ लिया था, टोटल कितना हो गया दो सौ। दो सौ से आप डिवाइड कर दीजिए, आपका स्लोप निकल जाएगा। ठीक, क्लियर हो गया दो क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन आ रहा था कि भाई ये हमारी पावर रिक्वायरमेंट की बात हो रही थी कि लेवलर है, चॉपर है अपने यहाँ, पावर कैसे निकालें, इसका पावर का कैलकुलेशन हमने आपको बहुत पहले बताया कि एचपी का एक फार्मूला जो होता है ये लेवलर और चॉपर दोनों के लिए है। H P equal to point zero zero two six K C F N R upon P. इसमें के क्या है, proportion of cane cut point eight रखा जाता है। सी जो है ये टी सी एच है, कितने टी सी एच का प्लांट है। एफ हुआ अपना फाइबर परसेंट केन हो गया। N speed of rotation, chopper का ले रहे हैं तो उसका आरपीएम लेंगे, लेवलर का ले रहे हैं तो उसका आरपीएम लेंगे। ठीक, पिच जो एक नाइफ से दूसरे नाइफ के बीच की दूरी होती है उसको पिच कहते हैं। वो हब में ही माउंट होता है तो हब के ही थिकनेस के बराबर में लगभग में पिच वो आ जाएगी, उसको आप काउंट करें वो भी एम एम में। और radius of cutting circle, swing dia होता है, डाया होगा, dia divide by two radius हो जाएगा। अब हम अपने यहाँ का ही एक क्वेश्चन इसी को हो उठा के करते हैं, यहीं से क्लियर हो जाएगा। जैसे हम अपने यहाँ पे जो चॉपर है वो उसका पिच जो है पचास एम एम है, फाइबर ले लिया पंद्रह परसेंट तो पॉइंट वन फाइव हो गया, आरपीएम तीन सौ आरपीएम हो गया, स्विंग डाया है सोलह सौ एम एम तो रेडियस हो गया आठ सौ एम एम और तीन सौ चौंतीस T C H crushing rate हो गया आठ हज़ार के प्लांट के हिसाब से। ठीक, इतनी चीज़ क्लियर हो गई। यहाँ पर देखिए रख दिया point zero zero two six multiplied by point eight three three four multiplied by point one five multiplied तीन सौ और आठ सौ डिवाइड बाई फिफ्टी।
यहाँ से देखिए आपका निकल गया 500 एच पी। तो ये तो हुआ आपका रिक्वायरमेंट पावर, लेकिन इंस्टॉल्ड पावर हम 20% एक्स्ट्रा लेते हैं तो 1.2 से कर देंगे तो 600 एच पी। अपने यहाँ 600 ही एच पी की मोटर लगी हुई है। उसके बाद एक गियर बॉक्स लगा हुआ है जिसका ratio two point zero one is to one का है। 300 आर पी एम रिड्यूस करके कर देगा, 600 आर पी एम की मोटर है 600 एच पी की, 600 कैलकुलेट हो गया। चलिए लेवलर पर आते हैं। लेवलर का हमारा स्विंग डाया जो है 1650 है तो 825 रख दिया। 590 आरपीएम देता है, सेम चीज़ वही रख दिया। ये देखिए 1014 आ गया, 20% एक्स्ट्रा 1200 एचपी। अपने यहाँ डबल ड्राइव मोटर है, दोनों 600 एचपी की ही मोटर है, टोटल देखिए 1200 एचपी हो गया। ओके, आप अपने यहाँ का डाटा लेके इस फार्मूले में पुट करिए, देखिए आता है कि नहीं आता है। एक क्वेश्चन और आया कि डीएमएफ क्या होता है। डीएमएफ देखिए ड्राई मिलिंग फैक्टर, जो कि नाम ही इंडिकेट कर रहा है आपको कि dry milling factor, dry milling factor मतलब हुआ कि जिसमें पानी ना हो तभी तो ड्राई होगा। तो जितना भाई मिक्स जूस है, मिक्स जूस में तो मिक्स जूस का नाम इसलिए क्योंकि जूस प्लस वाटर है उसमें। यदि हम वाटर को हटा दें मिक्स जूस में तो क्या क्या बचेगा, जूस बचेगा केवल केवल, वही डीएमएफ हो जाएगा, net mix juice percent cane minus added water percent, 68% हो गया। और एक क्वेश्चन और कहीं कहीं पूछा जाता है कि what is the first express juice और लास्ट एक्सप्रेस जूस। तो सभी कहेंगे भाई फर्स्ट एक्सप्रेस जूस वो हुआ जो पहले वाले मिल से निकले और लास्ट एक्सप्रेस जूस हुआ जो लास्ट मिल से निकले। नाम तो यही बता रहा है, लेकिन थोड़ा सा इसमें यह है, फर्स्ट मिल के फीड साइड से जो जूस निकलता है उसे फर्स्ट एक्सप्रेस जूस बोलते हैं, और लास्ट मिल के जो डिस्चार्ज साइड से निकलता है, एक का देखिए फीड साइड से निकल रहा है, दूसरा है डिस्चार्ज साइड से, वो लास्ट एक्सप्रेस जूस हुआ। और आपको मिल पर हैं तो आपको जो है जो भी अपने मेन मेन इक्विपमेंट हैं उनके मटेरियल के बारे में जानकारी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि यदि कहीं आप जाते हैं तो मटेरियल के बारे में ज़रूर पूछा जाता है। जैसे आपका मिल हेड स्टॉक हुआ, चलिए पहला ले लेते हैं। ये किस मटेरियल का बना होता है? सी एस आई एस एक हज़ार तीस उन्नीस जीरो चौहत्तर।
कास्ट स्टील इंडियन स्टैंडर्ड एक हज़ार तीस ग्रेड का होता है और उन्नीस जीरो चौहत्तर इसका इंडियन स्टैंडर्ड है। तो जो भी यदि कोई पूछता है तो आपको ये पूरा बताना होता है। इसी हिसाब से जो रोलर की शाफ्ट होती है ये फोर्टी सी एट की होगी या फोर्टी फाइव सी एट की होगी, ये फोर्ज स्टील की होती है। I S मतलब इंडियन स्टैंडर्ड पंद्रह सौ सत्तर उन्नीस सौ उन्यासी, ठीक। इसी हिसाब से रोलर का जो सेल होता है वो कास्ट आयरन का बना होता है। इंडियन स्टैंडर्ड ग्यारह दो सौ एक उन्नीस सौ पचासी कोर्स ग्रेन होता है और एक सौ अस्सी बी एच एन। इसमें हार्डनेस इसकी दी होती है एक सौ अस्सी बी एच एन मतलब हुआ कि ब्रिनेल हार्डनेस नंबर निकाला जाता है, इसकी हार्डनेस एक सौ अस्सी होती। इसी हिसाब से आप ट्रस प्लेट का सी एस आई एस एक हज़ार तीस grade twenty two oblique forty five याद कर लीजिएगा, twenty two oblique forty five. इसी हिसाब से टेल बार की, टेल बार होता है वो भी फोर्ज स्टील का होता है, forty C eight I S पंद्रह सौ सत्तर, ओके। और सबसे ज़्यादा पूछने वाला जो क्वेश्चन है ये क्राउन पिनियन का है, इसकी ज़रूर से ज़रूर याद रखिए। सी एस आई एस सत्ताईस जीरो आठ ग्रेड थर्ड बी उन्नीस सौ तिहत्तर, इसको ज़रूर याद करिएगा। बहुत जगह पूछा जाता है कि क्राउन पिनियन का मटेरियल क्या है। और ये कपलिंग जो दिया हुआ है ये टेलवार कपलिंग है, लोग इसको स्क्वायर कपलिंग बोलते हैं, मफ कपलिंग भी बोला जाता है। इसका सी एस आई एस एक हज़ार तीस grade twenty six oblique fifty two. और एक और क्वेश्चन जो अपने आप से है, ये आपको हम बाद में बताएंगे, मिल ड्रेनेज एरिया का कैलकुलेशन पूछा जाता है बहुत जगह इंटरव्यू में। ड्रेनेज एरिया से ही आप समझ रहे होंगे कि जो आपका जूस निकल रहा है, यदि वो यदि वो पूरी तरीके से ड्रेन नहीं होगा तो रोलर के ऊपर जूस स्प्रेड कर जाता है और अगले वाले मिल के लिए कैरी ओवर हो जाता है, जिससे मिल की एफिशिएंसी डाउन होती है। तो मिल की ड्रेनेज एरिया का एक कैलकुलेशन होता है। इसीलिए आप देखे होंगे पहले कि लोटस रोलर लगाने लगे, काउच रोलर लगता था, लोटस हुआ। ये सब लगाने का मतलब केवल यही है, केवल ड्रेनेज एरिया को बढ़ाना। इसका कैलकुलेशन होता है, ये थोड़ा सा लंबा कैलकुलेशन होता है, इसको हम आपको बहुत बताएंगे, अगले वीडियो में बताएंगे, इसके लिए टाइम भी चाहिए। ये पेंडिंग रहा अपना मिल ड्रेनेज एरिया कैलकुलेशन। और एक चीज़ और पूछते हैं कि मिल सैनिटेशन क्या होता है। मिल मिल सैनिटेशन वो होता है जैसे अपनी मिल चलती है तो साइड साइड में देखे होंगे कि बैगास जो है इकट्ठा हो जाती है। पानी वगैरह ठीक से नहीं लगाया तो वहाँ कुछ टाइम के लिए यदि बैगास इकट्ठा रह जाएगी तो होता क्या है कि इसमें फर्मेंटेशन होने लगता है, उसमें बैक्टीरिया आ जाते हैं। और बैक्टीरिया करता क्या है, ये सुक्रोज को एब्जॉर्ब करता है, सुक्रोज को खाता है। जब वो सुक्रोज को खाएगा तो उसकी ग्रोथ और तेज़ी से होने लगती है। तो एक से दो, दो से चार, चार से आठ, ऐसे इनकी संख्याएँ बढ़ती रहती है और ये सुक्रोज को और एब्जॉर्ब करते रहते हैं। उससे होता क्या है, ये हिडन लॉसेस में आता है जो कि दिखाई नहीं देता, ये डायरेक्ट इफेक्ट करता है आपका रिकवरी में। तो इसीलिए इसकी एक ई आर क्यू वी निकाली जाती है, लैब में टेस्टिंग होती है जो उसकी E R Q V equivalent ratio count value करके इसका एक रेशियो निकाला जाता है। उसका एक फार्मूला है, E R Q V mix juice और प्योर जूस के लिए 96 98 बढ़िया है, L M J last mill juice to pure juice के लिए इतना है। इसके लिए फार्मूला ये है ई आर क्यू वी निकालने के लिए कि 1.4 multiplied by purity of mix juice, mix juice की प्योरिटी नापते हैं, उसमें 1.4 का मल्टीप्लाई करते हैं और माइनस चालीस divide by 1.4 multiplied by purity या प्योर जूस का, उसमें भी 40 का सब्ट्रैक्ट करके मल्टीप्लाइड बाई 100 करते हैं, उससे ई आर क्यू वी निकाले जाते हैं। यदि higher ratio of E R Q V है तो बेटर सैनिटेशन है, यदि ई आर क्यू वी की वैल्यू कम आएगी तो आपका मतलब सैनिटेशन सही नहीं है, कहीं ना कहीं बैक्टीरिया है जो कि सुक्रोज को एब्जॉर्ब कर रहा है। ओके, और ये एक जनरल सा क्वेश्चन है कि फीड साइड से जो जूस एक्सट्रैक्ट होता है वो पैंसठ परसेंट के लगभग में होता है और डिस्चार्ज साइड से जूस पैंतीस परसेंट पर होता है। और एक दो क्वेश्चन हम आपको देते हैं, इसको आप थोड़ा सा डिस्कस करिए, नहीं तो हम बता ही देंगे आपको। जो हम ट्रस प्लेट सेट करते हैं, जो उसकी पोजीशन है, यदि हम ट्रस प्लेट को पोजीशन से यदि हम हाई सेट कर दें, लो सेट कर दें, हाई करें या लो सेट कर दें, तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। नंबर एक बात तो ये आती है कि उसकी पोजीशन से हाई करें तो क्या फ़र्क पड़ेगा और लो कर दें तो क्या फ़र्क पड़ेगा। ओके, इस पर डिस्कशन और होगा बाद में। और दूसरा क्वेश्चन ये है, जो हम हॉट वाटर एम्बिशन जो हम लगाते हैं, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है। एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों क्या-क्या हैं, ये दोनों क्वेश्चन और एक ड्रेनेज एरिया का कैलकुलेशन ये आपको हम अगले वीडियो में बताएंगे। इस पर थोड़ा सा आप विचार करिएगा इन दोनों तीनों क्वेश्चन पर। इसके बाद में हम आपको बॉयलर के भी क्वेश्चन बताएंगे। प्रोडक्शन साइड से जब निकलेंगे तो वहाँ का एक थंब रूल बताएंगे कि टीसीएच के हिसाब से केवल केवल थंब रूल आप इतने परसेंट ये कर दिया तो कितने क्रिस्टलाइजर कितने पैन होने चाहिए, कितना मस्कीटो, कितना मोलासेस निकलेगा, हर एक चीज़ का कैलकुलेशन होता है। अब आपको थंब रूल बता देंगे, उससे निकालेंगे, विथ फार्मूला निकालेंगे तो नियर अबाउट सब इक्वल आएगा। ऐसे ही कमेंट बॉक्स में आप क्वेश्चन पूछते रहिए, सभी क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करेंगे। और इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए और लोगों को जोड़िए। जितने नंबर आप पर्सन ज़्यादा होंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा पुटअप होंगे तो और अच्छा होगा। Okay, thank you.